हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Rekha Recipe में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मुंग की खट्टी दाल। बहुत ही आसान तरीके से मैं बताऊंगी। अभी आम का सीज़न चल रहा है तो आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत स्वादिष्ट बनता है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। मुंग की खट्टी दाल बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा कप मुंग की दाल ली है। दाल को मैंने तीन से चार बार अच्छे से धो लिया है। दाल को ठीक से साफ़ कर लिया है। यहीं पर मैंने एक कच्चे आम को छोटे टुकड़ों में काट के रखा है। आम को थोड़े बड़े पीस में काटें। इसके बाद कुकर में हम धोया हुआ दाल डाल देंगे। मूंग की दाल में कच्चे आम का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, तो आप एक बार इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं डेढ़ गिलास पानी डाल दूँगी और यहीं पर हल्दी और नमक डाल दें। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच नमक डाल दें, एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें और आधा चम्मच यहीं पर लाल मिर्च डाल दें। यहीं पर हम कटा हुआ आम डाल देंगे। बस इसमें और मसाला नहीं डालना है। कुकर का ढक्कन बंद करके दाल में तीन सीटी लगाएं। मूंग का दाल तीन सीटी में आराम से पक जाती है। तड़के के लिए पैन में दो चम्मच तेल डाल दें। आप अपनी पसंद का तेल ले सकते हैं। और यहीं पर एक चम्मच सरसों के दाने डाल दें। इस दाल में सरसों दाने का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। यहीं पर दो हरी मिर्च को तोड़ कर डाल दें और यहीं पर थोड़ा सा करी पत्ता डाल दें। करी पत्ता और सरसों जब डालते हैं तो तेल चटकने लगता है, तो इसको सावधानी से पकाएं। अगर आप नए हैं तो चेहरा को बचा के ऐसे ढक्कन लगा के पकाएं, ये बहुत ज़रूरी है। सरसों के दाने को ठीक से पकने दें। अगर सरसों के दाने कच्चा रह गया तो दाल का स्वाद ख़राब हो जाएगा। तो बस यहाँ पर इस बात का ध्यान रखें। यहाँ पर मैं इसको बीच में एक बार चला देती हूँ। इस दाल को बनाने में सिर्फ हल्दी मिर्च और नमक डालें और तड़के में सिर्फ सरसों के दाने से इसको तड़का लगाएं, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। और यहाँ पर हम उबला हुआ दाल डाल देंगे। दाल में बस एक उबाल आने देना है, उससे ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो हमने जो आम डाला है आम पूरा उसमें मिल जाएगा, तो आपको आम का पता ही नहीं चलेगा। तो यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि दाल को जब आप उबालते हैं तो सिर्फ तीन सीटी लगाएं और जब आप दाल में तड़के लगाते हैं उसके बाद दाल को सिर्फ एक उबाल आने तक पकाएं। यहाँ पे हमारी झटपट बन जाने वाली लेकिन स्वादिष्ट दाल बन के तैयार है। गैस को बंद कर दें। इस दाल को आप चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ भी खा सकते हैं। अगर आप रोटी के साथ खाते हैं तो पानी थोड़ा कम डालें। जब आम का सीज़न हो तो इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आप इसका स्वाद नहीं भूल पाएंगे। अगर आपको मेरा बनाया हुआ वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर करें, उससे हम मोटिवेट होते हैं।